एक साधारन व्यक्ति भी सिध्धी स्वरूप बन सकता है। खुत की सोच, खुत के बोल और खुत के करम। साथ-साथ जो कुछ वो कर रहा है, उससे संतुष्ट। जो भी उसके आसपास हैं, उन सब्सें संतुष्ट। जो ये तीनों से संतुष्ट रहता है, वो सिध्धी स्वरूप बन सकता है। ओम शांती। कर दो